हेलो फ्रेंड्स, Competition Chauk में आपका स्वागत है। बीपीएससी ने अखबार के माध्यम से आज अपने रिक्तियों को लेकर के एक बड़ी अपडेट जारी की है, जिसे हम आगे इस वीडियो में देखेंगे। इसी तरह के अपडेट से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो हम चलते हैं अब अपडेट की ओर। तो स्क्रीन पे आप हेडलाइंस देख सकते हैं। अट्ठासी एसडीएम व 133 आरडीओ समेत अब 503 पदों पर नियुक्ति। सड़सठवीं बीपीएससी के रिक्तियों की संख्या तीन सौ पैंसठ से बढ़कर अब 503 हो गई है। आयोग को नई रिक्तियां प्राप्त होने के बाद अब बिहार प्रशासनिक सेवा के अंतर्गत एसडीएम के अट्ठासी पद हो गए हैं, जबकि ग्रामीण विकास विभाग से 133 ग्रामीण विकास पदाधिकारी आरडीओ की रिक्तियां प्राप्त हुई है। वहीं बीपीएससी के लिए जो है परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने कहा है कि प्राप्त रिक्तियों के नगर निगम के कार्यपालक पदाधिकारी के पद भी शामिल है। इसमें पीटी में तीन लाख छात्रों के शामिल होने की संभावना है। जैसा कि मतलब पिछले डाटा को देख करके इन्होंने इसे जारी किया है। लिखा हुआ है कि संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के ट्रेंड को देखें तो इस बार भी चार से पाँच लाख तक आवेदन मिलने की संभावना है। इनमें से लगभग तीन लाख अभ्यर्थी पीटी में शामिल होंगे। उसके बाद विज्ञापन को लेकर के नीचे दिया गया है कि एक सप्ताह में विज्ञापन, एक सप्ताह के अंदर सड़सठवीं बीपीएससी का विज्ञापन निकल जाएगा सूत्रों की माने तो। बाकी पेज पंद्रह पे, तो हम चलते हैं पेज नंबर पंद्रह पे। यहाँ दिया हुआ है कि संभावना इसके बुधवार तक निकल जाने की है। यदि बुधवार को किसी वजह से यह नहीं निकल सका तो शनिवार या सोमवार तक निश्चित रूप से निकल जाएगा। बारह दिसंबर परीक्षा की जो प्रारंभिक परीक्षा है वह संभावित तिथि है, जिसकी घोषणा पहले की जा चुकी है। तो इतना अपडेट अखबार के माध्यम से हमें आज मिली है। इसी के साथ RRB NTPC को लेकर के भी एक अखबार से अपडेट आ रही थी, उसे भी हम देख लेते हैं। एनटीपीसी परीक्षा के उत्तर कुंजी में कई आपत्तियों को स्वीकारा। रेलवे बोर्ड ने अभ्यर्थियों को जमा कराई राशि रिफंड करना शुरू किया गया। क्या है डिटेल हम देख लेते हैं इसे। अजमेर से आ रही है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी परीक्षा के उत्तर कुंजी पर आपत्तियां दर्ज कराने वाले अभ्यर्थियों को भी रिफंड कर मतलब शुरू कर दिया है। इससे जाहिर हो गया है कि उत्तर कुंजी में की गई मतलब गलतियों को बोर्ड ने स्वीकार कर लिया है। बोर्ड की ओर से एनटीपीसी परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों को परीक्षा के उत्तर कुंजी प्रश्न पत्र और विकल्पों पर आपत्तियां दर्ज कराने का अवसर दिया गया था। प्रत्येक अभ्यर्थी को प्रति प्रश्न आपत्ति पर पचास रुपये का शुल्क देना था। आपत्ति सही होने पर अभ्यर्थियों को राशि रिफंड की जानी थी और सही नहीं पाए जाने पर राशि नॉन रिफंडेबल थी। अभ्यर्थियों ने कई प्रश्नों और उत्तर और विकल्पों पर आपत्तियां दर्ज कराते हुए आवश्यक राशि जमा कराई थी। अब बोर्ड ने अभ्यर्थियों की राशि लौटाना शुरू कर दिया है। कई अभ्यर्थियों के बैंक खाते में जो है राशि जो है रिफंड होने लगी है। तो बोर्ड की कई आपत्तियों को स्वीकार करने से अभ्यर्थियों को बोनस अंक का लाभ भी मिलेगा। परिणाम इसी माह, परिणाम के बारे में बताया जा रहा है तो क्या है कि रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी की परीक्षा का परिणाम इसी माह घोषित कर देगा। पहले चरण में उत्तीर्ण होने वाले अभ्यर्थियों को दूसरे चरण की परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। दूसरे चरण की परीक्षा तिथि फिलहाल घोषित नहीं की गई। तो ये दो अपडेट थी आज के लिए। तो इसी तरह के वीडियो से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।